C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है ये श्रिंखला गुन्चाए शायरी इस श्रिंखला के अंतरगत आईए सुनते हैं ये कारेक्रम शायरा परवीन शाकिर शायरा परवीन शाकिर पैदाईश 1952 इंतिकाल 1994 परवीन शाकिर उर्दू की मशहूर शायरा है उनकी विलादत कराची में हुई उन्होंने अंग्रेजी में एमे करके लिसानियात और बैंक एड्मिनिस्ट्रेशन में बिशायरा है उनके कलाम का पहला मजमुआ खुश्बू 1976 में मनजर आम पर आया उसके बाद 1980 में सदबर्ग 1990 में खुदकलामी और अफकार शाय हुए 1996 में माहे तमाम के नाम से उनका कुल्यात शाय हुआ 1990 में उन्हें पाकिस्तान के आला तरीन एजाज निशान इम्तियास से नवाजा गया परवीन शाकिर की शायरी निस्वानी एहसासात कैफियात और जज़बात की अकासी करती है जुगनू को दिन के वाक्त परकने की जिद करें बच्चे हमारे एहद के बच्चे हमारे एहद के चालाख हो गए जुगनू को दिन के वाक्त परकने की जिद करें जुगनू को दिन के वाक्त परकने की जिद करें घजल गो शायरा परवीन शाकिर की घजल बारिश हुई तो फूलों के तन चाख हो गए, मौसम के हाथ भीग के सफाख हो गए, मौसम के हाथ भीग के सफाख हो गए, बादल को क्या खबर है के बारिश की चाह में, कैसे बलंदो बाला शजर खाक हो गए, जुगनू को दिन के वक्त परखने की जिद करें, बच्चे हमारे एहद के चालाक हो गए, बच्चे हमारे एहद के चालाक हो गए, लहरा रही है बर्फ की चादर हटा के घास, सूरज की शेह पे तिन के भी बेबाख हो गए, सूरज की शेह पे तिन के भी बेबाख हो गए, बस्ती में जितने आब गुजीदा थे सब के सब, दरिया के रुख बदलते ही तैराक हो गए, दरिया के रुख बदलते ही तैराक हो गए, जब भी गरीबे शहर से कुछ गुफटगू हुई, लहजे हवाए शाम के नमनाख हो गए, लहजे हवाए शाम के नमनाख हो गए, सवालों के जवाब लिखिए, सवाल नमबर एक, इस घजल की खूबियां बयान कीजिए, सवाल नमबर दो, मतलब लिखिए, जगनू को दिन के वक्त परखने की जिद करें, बच्चे हमारे एहद के चालाक हो गए, जगनू को दिन के वक्त परखने की जिद करें, बच्चे हमारे एहद के चालाक हो गए, शायरा परवीन शाकेर, अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम, कलाकार, परवेस गोहर और शमायला परवेस, संकीतकार, हर भजन सिंह, गायान सुवर, रक्षित, दोनेंकन, बटिलैंग लिंडो और शानु मुक्सीम, निर्मान सहयोग, तनु गुत्ता, निर्मान, निर्देशन तथा धोनी संपादन, वंधिन अरिमर्दन, तथा प्रस्तुती, CIET, NCERT, नही दिल्ली, भारत